दही साथे भुलती पाण न खाव वाटली वस्तो, नहीं तो तमार थुड़ा दिवस सुधी पेट पकड़ी राखो पड़ छे, तमारी तबियत पाण वधु बगड़ी शके छे, जानू कई गई छे आवस्तो, दही एक हेल्दी खोराग छे, परन्तु तेनो योग्या रिते अन्योग्या कॉंबिनेशन साथे तैने खावू छोईए, दरिक वेक्ति जाने छे के दही नूँ सेवन इस वास्ते माटे कीटलू फाइदा खारक छे, खासकरीने दहीने पेट माटे घणू फाइदाकाराक मानवा माँ आवे छे, तैन्यू सेवन इस वास्ते माटे अत्यन फाइदा रूप छे कारण के तिमा प्रोटीन केल्श्रेम अने प्रोबायोटिक सिभरपूर मात्रा मा होई छे जो के किटलाक एवा खोराग छे जे दही साथे न खावा जोई ये कारण के तेना थी स्वास्ते समस्तिय आवो उभी थाए छे आठली वस्तों तो दही साथे बिल्कुल पन ना खाता सीफूड खाटा फड़ो बाफिला इंडा डूंगडी केरी दही साथे सीफूड नो मिश्रण इस वास्ते माते हानिकारक मानवा मा आवे छे आरुवे अनुसार सीफूड अने दही नी विपरित असर होई छे जे शरीर म असंतुलन नो कारण बने छे तना थी त्वचानी समस्याओ जवी कैलर्जी, फोल्यो अने अन्य समस्याओ पन थाई शके छे दही पहला थी थोड़ू खाटू होई छे एटले तेनने खाटा फड़ो साथ न खावू जोई जमके नारंगी, लिंबो, ध्राक्ष बगेर तेन साथे खावा थी पेट माँ एसिडेटी वधिश रके छे तना थी पाचन संबंधित समस्याओ पन थाए छे आने बेट माँ दुखावू पन रहे छे दही अने बाफिला इंडानू एक साथे सेवन ना करवू मानवमा आवतु है छे क्या बन्ने प्रूटीना सारा स्त्रोट शे परन्तु जारे एक साथे खावा माँ आवे छे तेरे ते पाचन तंत्रा पर दबाण लावे छे जना थी पेट माँ भारे पणू अने गैस नी समस्या थाए छे डुंगणी अने दहीनू मिश्रन पन टालगू जोईये आ मिश्रन पाचन तंत्रा ने नुकसान पहुचाड़े छे अने पेट माँ बढ़तरा गैस अने अन्य समस्याओनू कारण पन बने छे दही अने कैरीनू मिश्रन स्वाधियस्तो लागे छे परन्तु ते स्वास्ते माटे सारून थी कैरी अने दहीनू एक साथे सेवन करवा थी शरीर माँ जहरी तत्वो बने छे जराथी पाचन समंदित समस्याओ थवाल आगे छे औने त्वचा समंदित समस्याओ पन थाये छे प्रण मां कफ वद्वाथी श्वर्दी खांसी श्वासी तकलिफ चामडी ना रोगों थाये छे आउप्रां दही शाते खाटा फड़ो एमां लिम्बू छे टामेटा छे और ना लेवाजुए खाटी जराग श्रे ना लेवाजुए तेना काने एलर्जिक रियेक्शन आई छ आउट्र दही शाते आपकानना खाटा फड़ो पन स्वास्ते माटे सारु मानवामा आउटू न थी आरुवेद अनुसार रातरे दैगावा थी कफ नो दोश वधे छे जनाथी शर्दी उध्रस अने कफ जेवी समस्याओ पन थाई शके छे